दोस्तों, आठ फुट में कितने इंच होते हैं यह तो आप तभी समझ सकते हैं जब आपको पता हो कि एक फुट में कितने इंच होते हैं। तो आइए पहले इसे समझें, मगर पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और हम जानते हैं कि एक फुट में कितने इंच होते हैं या फिर कह सकते हैं फुट और इंच का संबंध क्या होता है। एक फुट बराबर बारह इंच या फिर कह सकते हैं कि बारह इंच बराबर एक फुट। यानी दोस्तों, अगर एक फुट होता है तो उसके अंदर बारह इंच होते हैं और इसका मतलब है कि एक फुट की लंबाई के अंदर बारह इंच है। नंबर दो, आठ फुट में कितने इंच होते हैं? वैसे एक फुट में तो बारह इंच होते हैं, मगर अब आपको पता होना चाहिए कि आठ फुट में कितने इंच होंगे। तो आइए इसे समझें। अगर आप आठ फुट को इंच में बदलते हैं तो इसके लिए आपको आठ को बारह से गुना करना होगा, क्योंकि ऐसा करने के बाद ही आप इसे इंच में बदल सकते हैं। तो आइए गुणा करते हुए समझते हैं कि आठ फुट में कितने इंच होते हैं। आठ फुट इंटू बारह इंच बराबर छियानवे इंच। यानी दोस्तों, आठ फुट को जब बारह इंच के साथ गुणा किया जाता है तो छियानवे इंच आते हैं और इस बात का मतलब है कि आठ फुट में छियानवे इंच होते हैं। इस तरह से दोस्तों, एक फुट में बारह इंच हैं और आठ फुट में छियानवे इंच होते हैं। इस प्रकार अगर आपके पास आठ फुट की लंबाई है तो उसे इंच में छियानवे इंच के रूप में मापा जा सकता है। कुल मिलाकर बात यह है कि आठ फुट में छियानवे इंच होते हैं।